Hello students, how are you all? Good morning all of you. I am Shruti Patel, teacher of Senior KG. Today we are learning about EVS subject. So बच्चों प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने lesson number 16 birds and insect था उसकी एक्सरसाइज की थी और वो लेसन हमारा कंप्लीट हो गया। आज हमें क्या करना है? नया लेसन स्टार्ट करना है। Lesson number 17 good habits. Good habits का मतलब क्या होता है बच्चों? आप लोगों को पता है? आपकी जो आदतें होती है ना, वो अच्छी होनी चाहिए, बैड नहीं होनी चाहिए। और अच्छी अच्छी आदतें कौन सी होती हैं, वो हमें इस लेसन में पढ़ना है। ओके, सो आज हमें सिर्फ ओरल करना है और जो टेक्स्ट बुक में है वो हम करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट वीडियो से हम अपना जो हार्डवर्क है वो लिखेंगे। ओके, सबसे पहले मैं ओरली आप लोगों को बता देती हूँ कि Good Habits में कौन कौन सी चीज़ है जो आती है, कौन सी कौन सी चीज़ आती है। जैसे कि सबसे पहले सुबह सुबह जल्दी उठना, उठ के नहाना धोना, अच्छे से रेडी होना स्कूल जाने के लिए। और स्कूल आप जब भी जाओ अपना टाइम जो होता है स्कूल का वो ही टाइम पे जाओ, लेट मत हो। फिर एक दूसरे की मदद करो। आपके पास कोई भी चीज़ होती है, क्लासरूम में कोई बच्चा आपके पास पेंसिल मांगे और आपके पास अगर दो है तो आपको उसको देनी चाहिए, ये अच्छी आदत होती है। फिर आपके पास घर में जो दादा दादी होते हैं एल्डर्स, अगर वो पानी मांगे, कुछ काम दे आपको, तो आपको वो काम करना चाहिए। फिर अपने पापा मम्मी आपके पास जो बड़े होते हैं आपके घर में, उसके सबकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। आप जब भी स्कूल जाओ, कुछ अच्छा काम करने जाओ, तब आपको उसके पापा मम्मी के पैर छूने चाहिए। फिर आपके क्लास में अगर टीचर पढ़ा रही है तो आपको केयरफुली सुनना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप आपके पास में आपके दोस्त बैठा हो उसके साथ आप बातचीत करते रहो, ऐसा नहीं है। क्लास में नॉइज़ बिल्कुल नहीं करना है, आवाज़ नहीं करना है, अच्छे से पढ़ना है, ये Good Habit होती है। फिर आप जब भी टीचर के साथ या तो मम्मी पापा के साथ कुछ भी बातें कर रहे हो तो कभी झूठ नहीं कर बोलना चाहिए। आप अगर स्कूल में आए और आपने होमवर्क नहीं किया है तो आपको उस बोल देना चाहिए कि मैंने होमवर्क नहीं किया है। झूठ नहीं बोलना चाहिए कि मैं घर पे नोटबुक भूल गया है या मम्मी ने नहीं करवाया, ऐसा नहीं बोलना चाहिए। ओके, तो ये जो Good Habits है वो आपके लिए बहुत ज़रूरी होती है। कुछ भी हो आप लोगों को अच्छे से ही रहना है तो ही आप अच्छे बच्चे कहलाओगे। अगर आप गुड नहीं रहोगे तो आपकी हैबिट्स अगर गुड नहीं होगी तो आप भी गुड बच्चे नहीं होगे। ओके, सो हमें इस लेसन में यही सीखना है कि कौन सी कौन सी आदतें जो डेली रूटीन में आप लोगों को अच्छी करनी है। अगर आपकी बुरी है तो भी आपको अच्छी कर लेनी है। ओके, और टेक्स्ट बुक में जो है वो भी मैं आप लोगों को समझाऊंगी तो और अच्छे से समझ में आएगा। सो, आज हमें सिर्फ ओरल करना है, नेक्स्ट वीडियो में हम हार्ड वर्ड्स लिखेंगे। Okay, so let's see. Look at this lesson number 17, good habits यानी अच्छी आदतें। हैबिट का मतलब होता है आदत। We should have good habit, हमें हमारे में गुड हैबिट होनी चाहिए। Good habit make us good person. Good habit अगर हमारे में होगी तो हमें गुड व्यक्ति कहा जाएगा, यानी हम गुड अच्छे व्यक्ति बन सकते हैं। Our parents and teachers teach us good habits. Teachers और पेरेंट्स जो होते हैं होते हैं वो ऑलवेज आप लोगों को अच्छी अच्छी आदतें ही सिखाते हैं। ओके, नेक्स्ट उसमें सबसे पहली आदत कौन सी होनी चाहिए? We must get up early in the morning, यानी कि सुबह सुबह जल्दी उठ जाना चाहिए। अगर आप जल्दी नहीं उठोगे तो आपको रेडी होने में लेट हो जाएगा और आप स्कूल पर टाइम पे नहीं पहुंच पाओगे। ओके, नेक्स्ट ये क्या है? We must take a bath every morning. आपको हर रोज़ हर सुबह नहाना चाहिए। कई बच्चे ऐसे होते हैं कि बिना नहाए घूमते रहते हैं, ऐसा नहीं करना है, हर रोज़ आपको नहाना है। We must go to school regular on time. अगर आप अच्छे से सुबह जल्दी उठोगे, अच्छे से नहा लोगे तो आप रेगुलर जो टाइम होता है स्कूल का वहाँ पे पहुँच पाओगे, टाइम पे, लेट नहीं होगे। नेक्स्ट ये क्या है? We must share our things with others, यानी कि अगर एक क्लास में एक बच्चा इरेजर या शार्पनर नहीं लाया है और वो आप लोगों को बोल रहा है कि मेरे पास नहीं है मुझे दो, तो आपको देना चाहिए, शेयर करना चाहिए। कुछ भी चीज़ें हो, अगर आप चॉकलेट्स खा रहे हो और आपके पास आपका दोस्त बैठा हो तो ऐसा नहीं करना है कि आप पूरा अकेले ही खा जाओ, उसको भी शेयर करना है। सारी चीज़ें आप लोगों को शेयर करने खानी है। अगर आप स्कूल में नाश्ता लाओ, टिफ़िन लाओ तो भी आप लोगों को अपने दोस्तों के साथ शेयर करने करके खाना है। We must help one another. अब कोई भी रास्ते में छोटा बच्चा अगर रो रहा है, अगर आप उससे बड़े हो तो आपको उसको शांत करना चाहिए। फिर अगर आप देखते हो कि दादा दादी होते हैं, कोई भी होता है, अगर वो उसको रोड क्रॉस करने में प्रॉब्लम होता है तो आपको उसके हाथ पकड़ के रोड क्रॉस करवाना चाहिए, उसकी हेल्प करनी चाहिए। अगर आपके छोटे भाई बहन हो उसकी भी आपको हेल्प करनी चाहिए। Okay, we must obey and respect our elders. आप लोगों को ऑलवेज आपके मम्मी पापा जो होते हैं उसकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए, उसके सामने कभी नहीं बोलना चाहिए। आपके छोटे भाई बहन होते हैं उसके साथ भी आपको झगड़ा नहीं करना चाहिए। जैसे आप लोग बड़ों के साथ अच्छे से रहते हैं उसी तरह से छोटों के साथ भी अच्छे से ही रहना है। We must listen carefully to our teachers. यानी टीचर आप लोगों को जब भी पढ़ाते हैं आपको अच्छे से सुनना है, जो भी कहे अच्छे से सुनना है, एक दूसरे के साथ बात नहीं करनी है। अगर आप क्लास में जब टीचर पढ़ाते हैं तब अच्छे से सुनोगे तो आपको वो चीज़ दोबारा से समझनी नहीं पड़ेगी, वहीं पे आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो टीचर का कहा भी मानना चाहिए। We must always speak the truth. आप लोगों को ऑलवेज स्पीक, जो आप कुछ भी बोलते हो वो अच्छे से सच बोलना चाहिए। ओके, कभी भी आपको झूठ नहीं बोलना चाहिए। सो, आप लोगों को इतनी अच्छी आदतों याद रखनी है। नेक्स्ट वीडियो में हम हार्ड वर्ड्स लिखेंगे, तब भी हम ये सारा कुछ लिखते लिखते फिर से याद करेंगे तो अच्छे से आप लोगों को समझ में आ जाएगा। ओके, सो आज के लिए इतना ही। Bye bye.